हमें यहाँ से जल्दी से निकलना पड़ेगा। वो खतरनाक सा मॉन्स्टर हमारी पूरी वुल्फ फैमिली को खत्म कर देगा।
हाँ तुम सही कह रहे हो।
अरे पर हुआ क्या? वो कौन है?
मेरे बच्चे, वो वुल्फ फैमिली का सबसे बड़ा दुश्मन है और उसने हमें ढूंढ लिया है। हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा, जल्दी चलो। हो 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 हो, तुम मुझसे बच के कहाँ जाओगे वुल्फ फैमिली? मैं तुम्हें आज खत्म कर दूंगा। ये ले सबसे पहले वुल्फ पापा, मैं तुझे भी नहीं छोड़ूंगा।
मुझे बचाओ!
हा हा हा, आखिरकार मैंने पूरी वुल्फ फैमिली को खत्म कर ही दिया। एक सेकेंड, ये बच्चा किसका है?
अरे मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, मैंने क्या किया है?
ये क्या, ये वुल्फ फैमिली का बच्चा कैसे बच गया? मुझे इसको भी खत्म करना होगा।
नहीं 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 नहीं, मुझे मत मारना।
मेरे बच्चे को छोड़ दो।
वैसे तो मैं पूरी वुल्फ फैमिली को खत्म करने आया था, पर ये वाला वुल्फ तो बहुत ही ज्यादा छोटा सा है। नन्नू मुन्नू वुल्फ, इसको मारने का कोई फायदा नहीं है। जब ये बड़ा होगा, अभी तो एक ये डेढ़ फुटिया है, जब ये बड़ा होगा तब मैं इसको खत्म करूंगा। जाओ लड़के, मैंने तुम्हें छोड़ दिया, पर तुम्हारी पूरी फैमिली को मार दिया। हा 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 हा। निकल यहाँ से डेढ़ फुटिये वुल्फ।
भागो यहाँ से, जल्दी भागो। ये मॉन्स्टर सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और इस मॉन्स्टर ने मेरी पूरी फैमिली वालों को मार दिया। सिर्फ इसने मुझे छोड़ा है, पूरे लॉस सैंटोस में सारे के सारे वुल्फ मर गए, सिर्फ मैं अकेला वुल्फ बचा हूँ। ये क्या हो गया? अब मैं क्या करूंगा? मैं एक वुल्फ हूँ, हम डर के नहीं भागते, पर अभी मैं बहुत ही ज्यादा छोटा हूँ, इसलिए मैं उससे लड़ नहीं सकता। मुझे उससे बदला लेना पड़ेगा। उसने मुझे डेढ़ फुटिया बोला था ना, अब देखो मैं क्या करता हूँ। मैं उससे बदला जरूर लेकर आऊंगा, पर मैं करूंगा क्या? मैं बहुत ही ज्यादा छोटा हूँ, मुझे अपनी हाइट और पावर को बढ़ाना पड़ेगा। उसके, उसके बाद ही मैं इस मॉन्स्टर से अपना बदला ले पाऊंगा। तो गाइस अभी हम लोग जाने वाले हैं, बनने वाले हैं खतरनाक सा लंबा और खतरनाक सा वुल्फ। हमें अपनी हाइट को बढ़ाना पड़ेगा। अभी मैं सही में डेढ़ फुट हूँ, मुझे डेढ़ फुट से चार फुट, पांच फुट, दस फुट, पचास फुट, सौ फुट बनना पड़ेगा उस खतरनाक से मॉन्स्टर को हराने के लिए। और वो हम कैसे भी करके करके रहेंगे, क्योंकि हमें अपना बदला लेना है इस खतरनाक से मॉन्स्टर से। तो चलो यार फटाफट से चल के अपग्रेड होते हैं। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और फटाफट से comment में लिख दो वुल्फ रिवेंज, हम इससे बदला लेकर रहेंगे। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो हम आ चुके हैं सबसे पहले चैलेंज में एक खतरनाक लंबा और पावरफुल वुल्फ बनने के लिए। और यहाँ पर क्या चल रहा है?
अरे वाह, इस बिल्ली ने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया, इसलिए तुम अपग्रेड होने वाली हो एक लंबी बिल्ली में। ओम ब्रीम कोल्ड क्रीम लंबी लंबी आइसक्रीम। वाह, मैं तो लंबी लंबी बिल्ली बन गई। वाह वाह, ये तो बहुत ही अच्छा
तो गाइस अभी आप सबने देखा कि वो बिल्ली अपग्रेड हो चुकी है एक लंबी बिल्ली में।
उड़ी बाबा, तुम दोनों का स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। ये चैलेंज जो भी कंप्लीट करता है वो होता है लंबा और पावरफुल। क्या तुम तैयार हो?
हाँ मैं बिल्कुल तैयार हूँ, बताओ हमें इस चैलेंज में क्या करना है?
उड़ी बाबा, अभी बताता हूँ। तो तुम्हें इस चैलेंज को जीतने के लिए इन हेलीकॉप्टर्स में जाना पड़ेगा तीस हजार फीट की ऊंचाई में, और वहां से जंप करके लैंड करना है इस पानी के अंदर। जो भी लैंड करेगा वो होगा अपग्रेड।
क्या तीस हजार फीट? ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। वो देखो अभी प्लेन जा रहा है ना, उससे भी हमें और ऊपर जाना पड़ेगा।
क्या तुम ये चैलेंज करना चाहते हो?
अरे यार मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है।
अरे मैं शेर हूँ शेर, मैं किसी से नहीं डरता, मैं हाइट से भी नहीं डरता, मैं जाऊंगा।
तो अभी तुम देख सकते हो ये शेर जाने वाला है चैलेंज को कंप्लीट करने।
हाँ मैं जाऊंगा, इस चैलेंज को कंप्लीट करूंगा तीस हजार फीट ऊपर।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो तीस हजार फीट ये हेलीकॉप्टर ऊपर जाने वाला है और उधर से ये शेर जंप करेगा, और अगर ये पानी में लैंड हुआ तो ये होगा अपग्रेड, वरना इसकी तो हड्डियां टूटने वाली है।
अरे तुम टेंशन मत लो, मैं शेर हूँ शेर।
और ऊपर जाओ, और ऊपर,
अरे ये तो सही में बहुत ही ज्यादा ऊपर पहुंच चुका है, नीचे पानी भी ढंग से दिखाई नहीं दे रहा।
और ऊपर, और ऊपर।
ओके ओके।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो नीचे तो बादल दिखाई देने लग गए।
बस अब तुम कूद सकते हो।
अरे यार मैं शेर हूँ, पर मुझे डर लग रहा है, पर मुझे कूदना तो पड़ेगा। और ये मैं कूद गया, पानी आ रहा हूँ मैं।
और गाइस आप देख सकते हो ये शेर आ रहा है, ये शेर तो सीधा पानी की तरफ आ रहा है। क्या ये जा पाएगा? ये सीधा पानी की तरफ जा रहा है और ये क्या, ये तो गया सीधा गार्डन में।
अरे बाबा उस शेर की तो सारी हड्डियां टूट गई, अब तुम्हारी बारी वुल्फ।
मुझे कैसे भी करके इन पानी के अंदर लैंड करना पड़ेगा। मैं इधर भी लैंड कर सकता हूं, इसमें भी लैंड कर सकता हूं और इसमें भी। ये तो बहुत ही ज्यादा छोटा है तो इसमें तो लैंड करना बहुत ज्यादा मुश्किल है, तो इसमें तो करना नहीं चाहिए, मुझे इस बड़े वाले पूल में ही लैंड करना पड़ेगा। तो चलो गाइस फटाफट से हेलीकॉप्टर के अंदर बैठते हैं और चलते हैं तीस हजार फीट ऊपर। और गाइस अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि गाइस अगर आप लाइक और सब्सक्राइब नहीं करोगे तो हमारे चांसेस बिल्कुल कम हो जाएंगे इस चैलेंज को जीतने के लिए। और अगर आप comment कर दोगे गुड लक वुल्फ तो, तो हमारे चांसेस बहुत ही ज्यादा बढ़ने वाले हैं। तो जल्दी जल्दी लाइक, सब्सक्राइब और गुड लक वुल्फ comment कर दो। और अपन चलते हैं इस हेलीकॉप्टर को तीस हजार फीट ऊपर लेकर। तीस हजार फीट बहुत ज्यादा होता है, तो देखते हैं क्या होने वाला है, क्या हम अपग्रेड होंगे या फिर हमारी हड्डियां टूट जाएगी और ये वीडियो इधर ही खत्म हो जाएगी। अभी थोड़ी देर में पता चल ही जाएगा। चलो चलो फटाफट से चलते हैं ऊपर, अभी तो हमें बहुत ही ज्यादा ऊपर जाना है।
उड़ी तुम कूद सकते हो।
तो गाइस आप देख सकते हो मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, हर जगह बादल ही बादल है, पर हमें कूदने तो पड़ेगा। लेट्स गो जंप करते हैं। अभी हम जा रहे हैं फुल स्पीड में। तो गाइस ये आखिरी मौका है, जल्दी जल्दी वीडियो को पॉज करो और लाइक करो और सब्सक्राइब करो। और जल्दी से हम गिरने वाले हैं सीधा पानी की तरफ। जा तो मैं रहा हूँ, क्या मैं अंदर लैंड कर पाऊंगा? क्या मैं लैंड कर पाऊंगा? और जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, और ये खतरनाक सी लैंडिंग मैंने कर ली इस छोटे वाले स्विमिंग पूल में। ये कैसे हो सकता है? ये तो इम्पॉसिबल था।
उड़ी बाबा, आज तक मैंने टोटल 10 लाख लोगों को अपग्रेड किया इस पूल की मदद से, पर कोई भी इस छोटे पूल में नहीं कूद पाया। बहुत बढ़िया।
और इसका मतलब तो मैं अपग्रेड होने वाला हूँ।
हाँ, तुम अपग्रेड होने वाले हो। क्या तुम तैयार हो?
हाँ हाँ मैं बिल्कुल तैयार हूँ, जल्दी से मुझे अपग्रेड कर दो।
होम क्रीम, कोल्ड क्रीम, लंबी लंबी आइसक्रीम।
यो गाइस आप देख सकते हो ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। ये अपग्रेड तो बहुत ही खतरनाक था। मैं एक छोटे से डेढ़ फुट ये वुल्फ से बन चुका हूँ एक छह फुट का वुल्फ। ये सही में बहुत ही खतरनाक है। मैं तो ये डॉक्टर स्ट्रेंज की सस्ती कॉपी से भी लंबा हो चुका हूँ।
उड़ी बाबा, क्या बोला तुमने?
बाय बाय। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमारा सबसे पहला अपग्रेड सक्सेसफुल हो चुका है। हम अपग्रेड हो चुके हैं एक छह फुट या वुल्फ में, और मैं बड़े बड़े जंप भी मार पा रहा हूं अब तो। अगर छह फुट में मैं इतने बड़े बड़े जंप मार पा रहा हूं तो आप सोचो एक बार मैं एक हजार फीट का हो जाऊं तो मैं कितने बड़े बड़े जंप मार पाऊंगा। वो तो हमें जब ही पता चलेगा जब हम एक हजार फीट के वुल्फ होने वाले हैं। और गाइस याद रखना हमें अपनी फैमिली का बदला भी लेना है उस खतरनाक से मॉन्स्टर से, और वो मॉन्स्टर कम से कम 500-600 फीट का था, तो हमें उससे भी ज्यादा खतरनाक बनना पड़ेगा। तो चलो गाइस फटाफट से चलते हैं और भी ज्यादा लंबा होते हैं ताकि हम अपना बदला ले पाए। तो जल्दी जल्दी comment कर दो वुल्फ साइज इनटू हंड्रेड। अगर आप लिखोगे वुल्फ साइज इनटू हंड्रेड तो मेरी साइज हंड्रेड फीट से बढ़ जाएगी, और अगर आप comment करोगे वुल्फ साइज थाउजेंड तो मेरी साइज थाउजेंड बढ़ जाएगी। तो आप जितना चाहे comment कर सकते हो, तो जल्दी जल्दी comment कर दो। और अगर आप में से कोई comment करता है जो कि नहीं करने वाला, पर अगर किसी ने comment किया वुल्फ साइज इनटू वन मिलियन तो मेरी साइज वन मिलियन फीट होने वाली है। तो देखते हैं कौन कितना कितना फीट मुझे बढ़ाने वाला है। तो जल्दी जल्दी comment कर दो और हम चलते हैं अपग्रेड होने।
बच्चे, तुम होना चाहते हो अपग्रेड एक खतरनाक से वुल्फ में, तो तुम्हारा स्वागत है इस खतरनाक से डेडली आइलैंड में।
अरे यहाँ पर मुझे करना क्या है? ये आइलैंड तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। ये सारे के सारे पेड़ सूखे हुए हैं, क्या चल रहा है यहाँ पर?
बच्चे, अगर तुम्हें अपग्रेड होना है तो तुम्हें इस पूरे आइलैंड पर ढूंढने होंगे वुल्फ और उन्हें खाना पड़ेगा। अगर तुमने सारे के सारे वुल्फ को ढूंढ के उनको खा लिया तो तुम हो जाओगे अपग्रेड। क्या तुम तैयार हो?
मैं बिल्कुल तैयार हूँ। तो गाइस मुझे इस आइलैंड पर ढूंढना है खतरनाक खतरनाक वुल्फ को। एक सेकंड, कितने वुल्फ ढूंढने मुझे?
बच्चे टोटल तीन वुल्फ ढूँढने होंगे तुम्हें, तीन वुल्फ। तो चलो गाइस यार फटाफट से चलते हैं, ढूंढते हैं खतरनाक खतरनाक वुल्फ। और ये अंकल कौन है? ये यहाँ का स्टैचू है, इसको छोड़ो, अभी हमें अपने वुल्फ ढूँढने तो फटाफट से ढूंढते हैं। क्या हमें यहाँ पर वुल्फ मिलेगा? वुल्फ वुल्फ का है, वुल्फ का है, वुल्फ का है। इधर जाकर देखते हैं, इधर भी कोई वुल्फ नहीं दिखाई दे रहा। मुझे जल्दी से जल्दी तीनों वुल्फ को ढूंढ के उनको खाना पड़ेगा। और गाइस आप देख सकते हो ये कितना खतरनाक है। ये विलेज सही में बहुत ही ज्यादा डरावना है, इसलिए मुझे यहाँ से जल्दी से जल्दी वुल्फ को ढूंढ के निकल लेना चाहिए। तो अभी हम इस वाले घर के अंदर आ चुके हैं। ये देखो इस घर की हालत कितनी ज्यादा खराब हो रखी है। एक सेकंड, ये क्या, ये क्या चीज है? ये तो किसी की पूंछ लग रही है। मुझे लगता है ये किसी वुल्फ की पूंछ है और वो इस घर के पीछे खड़ा है। मुझे जल्दी से जाना होगा। देखते हैं क्या ये एक सही में वुल्फ है। और जी हाँ, ये तो एक खतरनाक सा वुल्फ है। इसकी पूंछ मुझे उस घर के अंदर दिखाई देगी और मुझे अपना सबसे पहला वुल्फ मिल चुका है। चलो फटाफट से इसको खा लेते हैं। अम नम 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 नम। तो गाइस सर अब ये अपना सबसे पहला वुल्फ मिल चुका है और हमने उसको खा भी लिया है। अब चलो फटाफट से दूसरा वुल्फ ढूंढते हैं। क्या इस घर के अंदर है क्या? इस घर के अंदर तो मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। हमें जल्दी से जल्दी बाकी के दोनों वुल्फ को भी ढूंढना पड़ेगा। तो अगर आप चाहते हो जल्दी से जल्दी हम दोनों वुल्फ को ढूंढने, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, तभी हम जल्दी से जल्दी बाकी के वुल्फ को ढूंढ पाएंगे। अभी मैं बड़े बड़े जंप मार के देख पा रहा हूँ और ये क्या, मुझे एक और वुल्फ दिखाई दे गया। उस बड़ी सी बिल्डिंग के अंदर वो वुल्फ है। मुझे वहां पर जल्दी से जाना पड़ेगा। चलो फटाफट से चलते हैं। मुझे डायरेक्ट जंप करना पड़ेगा इस बिल्डिंग के ऊपर और ये क्या ही खतरनाक जंप किया है। अभी आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं इस खतरनाक से वुल्फ के पास। चलो फटाफट से इसको खा लेते हैं। आम नम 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 नम।
और गाइस यार ये वुल्फ तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी था। तो आखिरकार हमने दो दो वुल्फ को खा लिया है। अब सिर्फ आखिरी वुल्फ को ढूंढना बाकी है। और वो वुल्फ कहाँ हो सकता है? जल्दी जल्दी ढूंढते हैं। वुल्फ वुल्फ कहाँ पर हो तुम? मुझे तुमको खाना है ताकि मैं अपग्रेड हो सकूं। कहाँ पर है वो खतरनाक सा वुल्फ? आखिरी वुल्फ को हमें खाना बाकी है, उसके बाद हम अपग्रेड होने वाले हैं एक खतरनाक से वुल्फ में। पर वो है कहाँ पर, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। मुझे लगता है आप सभी ने अभी तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर दो, तभी मैं उस खतरनाक से आखिरी वुल्फ को ढूंढ पाऊंगा। तो जल्दी जल्दी कर दो, वरना हम उसे कभी भी नहीं ढूंढ पाएंगे। और comment में लिख दो वुल्फ अपग्रेड। अगर आप ये नहीं लिखोगे तो हम अपग्रेड नहीं हो पाएंगे, यानी हम उसको नहीं ढूंढ पाएंगे। और हमें उसे जल्दी से जल्दी ढूंढना है ताकि हमें खतरनाक सा लंबा और पावरफुल वुल्फ बन सके। चलो फटाफट से चलते हैं। और ये क्या,
और एक काइजर क्या ही खतरनाक सी लैंडिंग करी है सीधा उस आखिरी वुल्फ के पास। तो काइजर फाइनली हमें अपना आखिरी वुल्फ भी यहाँ पर मिल चुका है। पूरे गांव में ढूंढने के बाद आखिरकार हमें ये यहाँ पर मिल चुका है। चलो फटाफट से इसको खा लेते हैं, देखते हैं हम कौन से खतरनाक वुल्फ में अपग्रेड होने वाले हैं। आम नम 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 नम। और गाइजर आप फाइनली देख सकते हो हम लोग अपग्रेड हो चुके हैं एक खतरनाक से वुल्फ में, और ये तो हवा में भाग रहा है। ऐसा वुल्फ तो आज तक मैंने कभी नहीं देखा। नीचे पानी है पर हम तो हवा में भाग रहे हैं। हम पिछले वाले वुल्फ से बहुत ही लंबे और खतरनाक हो चुके हैं और इसकी पावर्स तो बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी है। अब हम पानी के ऊपर भागने लग गए, पहले हवा में अब पानी में। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैं इस प्लेन से भी तेज भाग पा रहा हूँ। इस प्लेन को भी मैंने पीछे छोड़ दिया है। मेरी शक्तियां सही में बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी है और हमारी लंबाई भी बहुत ही जल्दी जल्दी बढ़ती जा रही है। पर काइजर हम जब तक नहीं रुकने वाले जब तक हम दुनिया के सबसे खतरनाक और लंबे वुल्फ नहीं बन जाते। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं और भी अपग्रेड होते हैं ताकि हम उस खतरनाक से मॉन्स्टर से अपना बदला ले पाए अपनी पूरी फैमिली का। पुलिस वालों निकलो यहाँ से, मुझे अपग्रेड होने जाना है, चलो। तो काइजर अभी आप देख सकते हो हम लोग अपग्रेड होने आ चुके हैं एक और खतरनाक से वुल्फ में।
हल्क, जैसा कि मैंने बोला था ये मैजिक बोर्ड काम करेगा। ये लो, तुम्हें दुनिया का सबसे खतरनाक बर्गर मिल गया।
अरे बहुत बहुत शुक्रिया, ये बर्गर तो बहुत ही अच्छा है। मैंने आज तक इतना बड़ा बर्गर नहीं देखा। अब मैं इसको आराम से बैठकर खाऊंगा। आम आम आम, वाह।
हल्क को तो अपना बर्गर मिल गया, बताओ तुम्हें क्या चाहिए?
अंकल मुझे एक बड़ा सा लंबा सा WEREWOLF चाहिए जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो, ताकि मैं अपना घर वालों का बदला ले सकूं।
बच्चे I am sorry, तुम एक लंबा वुल्फ नहीं बना सकते क्योंकि मेरे पास सिर्फ दो पेंट के डब्बे बचे हैं, बाकी सारे पेंट हल्क ने यूज कर लिया। तो अगर तुम एक चाहते हो तो तुम एक मीडियम साइज का वुल्फ बना सकते हो, पर एक लंबा वुल्फ नहीं।
क्या सारा पेंट खत्म हो गया? अरे यार ये क्या मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? पर काइजर कोई बात नहीं, मैं एक मीडियम साइज का वुल्फ से भी अपना काम चला लूंगा। सुपरमैन जी मैं एक मीडियम साइज का वुल्फ बनाना चाहता हूँ।
ओके ओके बना लो, पर याद रखना अगर तुमने थोड़ा भी बड़ा वुल्फ बनाया और अगर पेंट खत्म हो गया तो तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा।
ओके मुझे ढंग से याद रखना पड़ेगा। तो चलो यार फटाफट से अपनी ड्राइंग शुरू करते हैं और बनाते हैं खतरनाक सा लंबा वुल्फ। तो काइजर अभी आप देख सकते हो हम लोग इस ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर आ चुके हैं और हमें बनाना है खतरनाक सा वुल्फ। पर हमारे पास पेंट बहुत ही ज्यादा कम है, इसलिए हम एक बड़ा वुल्फ तो नहीं बना सकते, पर एक अच्छा वुल्फ अभी भी हम बना सकते हैं। तो चलो यार फटाफट से अपनी ड्राइंग शुरू करते हैं और एक खतरनाक सा वुल्फ बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके ऊपर का फेस का काम हम करने वाले हैं। और ये वुल्फ इतना ज्यादा पावरफुल होने वाला है, जब आप देखोगे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक मजा आने वाला है। चलो फटाफट से बनाना शुरू करते हैं इस खतरनाक से वुल्फ को। यहाँ पर इसका ये हाथ बनने वाला है, यहाँ पर बड़े बड़े हाथ वाला वुल्फ। तो फटाफट से सबसे पहले हम इसका हाथ कंप्लीट कर देते हैं। ये हो गया इसका पहला हाथ कंप्लीट। अब आप देख सकते हो ये इसका हाथ कितना ज्यादा बड़ा है, तो सोचो ये वुल्फ कितना ज्यादा खतरनाक बनने वाला है। अब यहाँ पर अपन इसको देंगे एक स्पाइक और यहाँ पर भी सेम टू सेम हाथ बनाने वाला है, बड़ा बड़ा खतरनाक खतरनाक हाथ यहाँ पर बनने वाला है। तो फटाफट से इसकी बाकी की बॉडी भी यहाँ पर बना लेते हैं। जब ये बन जाएगा तब जो इसके अंदर का हम बनाएंगे ना वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। तो फटाफट से यहाँ पर बनाएंगे इसका पैर यहाँ पर ऐसे, और अब यहाँ पर बाकी का पैर बना देते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगने वाला है। तो फटाफट से यहाँ पर ये बन गया इसका पैर। तो गाइस आप देख सकते हो, आपको लग रहा होगा ये तो बहुत ही ज्यादा अजीब है, पर जब ये पूरा कंप्लीट होएगा तब ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगने वाला है। तो फटाफट से इस वुल्फ को पूरा का पूरा कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर इसको ऐसे लेकर जाएंगे, इसको ऐसे, ये डन। तो गाइस अभी आप देख सकते हो ये वुल्फ हमारा यहाँ पर बनने लग चुका है। हमारे पास पेंट बहुत ही ज्यादा कम है, पर फिर भी हम इस वुल्फ को बना के रहेंगे। तो फटाफट से इसको यहाँ पर ऐसे लेकर जाएंगे, डबल डबल बाउंड्री हम इसको देने वाले, यहाँ पर इसको ऐसे कर देंगे। ये वुल्फ सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है, पर उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा इसके कंप्लीट होने का। तो फटाफट से यहाँ पर लेकर जाएंगे, यहाँ पर इसकी डिजाइन हम इसको देने वाले हैं एक ऐसे, ये ऐसे, यहाँ पर भी ऐसे, यहाँ पर भी ऐसे, ये डन। डिजाइन यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर थोड़ी पैरों में भी डिजाइन इसको देने वाले हैं, इसके पैर में हम पट्टी पहनाने वाले हैं ताकि ये वुल्फ हमारा लगे और भी ज्यादा खतरनाक। तो यहाँ पर पट्टी भी डन हो चुकी है। तो चलो फटाफट से इसका बाकी का आर्मर भी बना देते हैं। इस वुल्फ को हम खतरनाक सा आर्मर पहनाने वाले हैं जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगेगा, आर्मर वाला वुल्फ। जल्दी जल्दी इसको यहाँ पर रस्सी दे देते हैं इसके आर्मर बांधने के लिए। अब यहाँ पर भी सेम टू सेम ये बनाएंगे बहुत ही खतरनाक सा आर्मर। यहाँ पर देंगे इसको खतरनाक सी रस्सी, यहाँ पर मिल गई इसको रोप। अब बाकी का वुल्फ भी बना लेते हैं यहाँ पर ये। और गाइस मैं सोच रहा हूं अभी हमारे पास गोल्ड पेंट जरूर बचा है, तो हम इसके पूरे आर्मर को गोल्ड का अगर बना दे तो ये कितना खतरनाक लगेगा। एक बार ये पूरा बन जाए फिर हम देखेंगे कौन सा कलर हमें इसके अंदर करना है। फटाफट से comment करके बताओ क्या हमें इसके अंदर गोल्ड कलर करना चाहिए, जल्दी जल्दी comment करके बता दो। अब बाकी के वुल्फ को भी यहाँ पर बना लेते हैं। इसको यहाँ पर इसका माथा बनाएंगे और यहाँ पर होगी इसकी खतरनाक खतरनाक आंखें। यहाँ पर बन गई दो आंख और यहाँ पर बनेगी इसकी नाक और यहाँ पर बनेगा इसका खतरनाक सा मुंह। तो फटाफट से मुंह भी यहाँ पर बना दिया जाए। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर ये मुंह भी बन चुका है। मुंह के अंदर होंगे वुल्फ के खतरनाक खतरनाक दांत। आप देख सकते हो कितने खतरनाक लग रहे हैं। फटाफट से नीचे भी बहुत सारे दांत दे दिए जाए। मुझे तो ये वुल्फ अभी से बहुत खतरनाक लगने लग गया है। जब ये पूरा बन जाएगा तो सोचो कितना खतरनाक लगने वाला है। अब फटाफट से इसके यहाँ पर नाखून भी बना देंगे, 1 2 3 1 2 3, और इसके पैर में भी सेम टू सेम नाखून बना देते हैं, 1 2 3।
तो गाइस ड्राइंग हमारी यहाँ पर लगभग कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके अंदर कलर करने की बारी आ चुकी है। सबसे पहले हम लेने वाले हैं थोड़ा लाइट ब्राउन कलर जो कि इस वुल्फ की पूरी बॉडी में होने वाला है। मेरे ख्याल से ग्रे ज्यादा अच्छा रहेगा, तो ग्रे कलर इसकी पूरी की पूरी बॉडी में कर देते हैं। जहां जहां पर ग्रे कलर हो सकता है वहां वहां पर कर देंगे। ये हो गया यहाँ पर डन। इसके बाद हम लेने वाले थोड़ा सा ब्राउन कलर और उसको इधर कर देंगे। यहाँ पर पूरा ब्राउन कलर होने वाला है, इसके दांतों में होने वाला है पूरा का पूरा लाल कलर। फटाफट से कर देते हैं ताकि ये लगे बहुत ही ज्यादा खतरनाक। और इसके मुंह के अंदर नहीं करना था, रुक जाओ, मुंह के अंदर बचाना पड़ेगा इसको। मुंह के अंदर इसके व्हाइट कलर रहने वाला है, नाक भी इसकी कलर कर देंगे और इसकी आंखों को भी लाल कलर कर देते हैं। उसके बाद हम लेंगे गोल्डन कलर, क्योंकि मैंने कमेंट्स पढ़ा सबने गोल्डन कलर लिख दिया है, तो फटाफट से गोल्डन कलर कर देते हैं हर जगह पर। यहाँ पर गोल्डन, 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 और बस अब यहाँ पर गोल्डन कलर भी हो चुका है। उसके बाद हम ऑरेंज कलर लेके इनके बीच में यहाँ पर करने वाले हैं। तो फटाफट से सारा का सारा ऑरेंज कलर लेते हैं और इधर बीच में कर देते हैं। इधर बीच में गोल्डन करना भूल गया मैं, इधर भी गोल्डन, इधर भी golden, golden, orange, orange, orange और लाइट ग्रे कलर इसकी पट्टियों में भी कर देंगे और वापस से गोल्डन कलर लेके इधर भी कर देंगे। और ये क्या, हमारा पेंट तो खत्म होने वाला है, मुझे जल्दी से करना पड़ेगा। और यहाँ पर काला कलर लेते हैं, इसके नाखून के अंदर कर देते हैं। One two three, one two three. और गाइस आप देख सकते हो हमारी ड्राइंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है पूरी की पूरी। फटाफट से इसको रियल लाइफ में लाते हैं और देखते हैं कैसा लगने वाला है ये खतरनाक सा वुल्फ। और ये पेंटिंग बनाई है दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने। और ये क्या, पेंट खत्म हो गया। और गाइस हम यहाँ देख सकते हो ड्राइंग हमारे यहाँ पर पूरी की पूरी कंप्लीट हो चुकी है। जितना पेंट हमारे पास बचा था उतना यूज करके हमने ये खतरनाक सा वुल्फ बना लिया है। ये पहले वाले वुल्फ से लंबा भी बहुत है और पावरफुल तो है ही। आप देख सकते हो कितना ज्यादा खतरनाक जंप आप मार पा रहे हैं। ये लो। तो गाइस ये वुल्फ सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। जिस हिसाब से हम अपग्रेड होते जा रहे हैं, थोड़ी देर में हम दुनिया के सबसे खतरनाक और लंबे WEREWOLF बन जाएंगे और अपनी पूरी फैमिली का बदला भी ले लेंगे। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं अपने अगले चैलेंज में, क्योंकि हमें बनना है दुनिया का सबसे लंबा वुल्फ और उसके लिए आखिरी चैलेंज में हमें जाना पड़ेगा। अगर इस बार हमारे पास थोड़ा पेंट ज्यादा होता तो मैं दुनिया का सबसे लंबा और खतरनाक वुल्फ बना लेता, पर हम पर हमारे पास पेंट नहीं था। कोई बात नहीं, फटाफट से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हम चलते हैं अपने आखिरी फाइनल चैलेंज पर।
हुई, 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 तुम्हारा स्वागत है इस खतरनाक से रेस में। तुम दोनों जाने वाले हो इस खतरनाक से रेस में पार्टिसिपेट करने और तुम दोनों में से जो भी जीतेगा उसको मैं अपग्रेड करूंगा अपनी शक्तियों से।
क्या तुम तैयार हो?
मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ।
तो क्या मैं घूमने आया हूँ? मैं भी तैयार हूँ।
हुई हुई हुई, तो मैं बताता हूँ तुमको इस चैलेंज में करना क्या है। अपनी अपनी कार्स को लेकर जाना है और फुल स्पीड में सारे के सारे ऑब्स्टेकल से क्रॉस करते करते इस पूरे चैलेंज को कंप्लीट करना पड़ेगा। याद रखना, एक बार भी अगर तुम नीचे गिरे तो तुम हो जाओगे डिस्क्वालीफाई और ये चैलेंज बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, तो इसलिए इसका प्राइस बहुत ही ज्यादा बड़ा है। तो जो भी ये चैलेंज जीतेगा उसको हम दुनिया का सबसे खतरनाक और लंबा इंसान बनाने वाले। अब वो वुल्फ भी हो सकता है और वो हल्क भी हो सकता है। क्या तुम तैयार, क्या तुम तैयार हो?
मैं बिल्कुल तैयार हूँ।
अले अले रुको रुको, मैं भी आ गया। मुझे भी इलेश में पार्टिसिपेट करना है। स्पाइडरमैन तुम बहुत ही ज्यादा लेट हो। अले थोली थोली प्लीज मुझे लेट में पार्टिसिपेट करने दो। ओके, तुम पार्टिसिपेट कर सकते हो।
सबसे पहले मैं जाऊंगा और इस रेस को फिनिश करके दिखाऊंगा। ये रेस मेरे लिए बहुत ही इजी है।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो ये पीला वाला हल्क निकल चुका है इस रेस को कंप्लीट करने के लिए। जो भी इस रेस को कंप्लीट करेगा वो दुनिया का सबसे लंबा और खतरनाक इंसान बनने वाला है। वो मैं भी हो सकता हूँ, हल्क भी हो सकता है और स्पाइडरमैन भी हो सकता है। तो आपको क्या लगता है हम तीनों में से कौन ये रेस जीत सकता है? फटाफट से comment करके बता दो। क्या वो हल्क होने वाला है या फिर वो मैं होने वाला हूँ यानी वुल्फ या स्पाइडरमैन? जल्दी जल्दी comment करके बता देना। आप जिसको भी सपोर्ट कर रहे हो आपको लिखना पड़ेगा good luck wolf, good luck Hulk या फिर गुड लक स्पाइडरमैन। जिसको भी सपोर्ट कर रहे हो फटाफट से उसका नाम comment कर दो। मुझे पता है आप सब मेरा ही नाम comment करने वाले हो, तो जल्दी जल्दी नाम comment कर दो। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो, जल्दी से लाइक कर दो, क्योंकि हमें ये चैलेंज कैसे भी करके जीतना है। और अगर आप लाइक सब्सक्राइब नहीं करोगे तो ये चैलेंज जीतना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होने वाला है।
अरे ये क्या, ये फैन तो मुझे आगे ही नहीं जाने दे रहा, मुझे बचाओ।
और ये क्या, वो पीला वाला हल्क तो डिस्क्वालीफाई हो चुका है। अब तुम्हारी बारी स्पाइडरमैन। अले अले मेरी बारी आ गई, मैं ये चैलेंज जीत कर आऊंगा।
तो काइजर वो हल्क तो डिस्क्वालीफाई हो गया। मुझे लगता है आप सबने उसको बैड लक हल्क लिखा होगा, तो फटाफट से बैड लक स्पाइडरमैन भी comment कर दो ताकि स्पाइडरमैन भी डिस्क्वालीफाई हो जाए और मैं इस रेस को आराम से जीत जाऊं। तो काइजर जल्दी जल्दी बैड लक स्पाइडरमैन comment कर देना और गुड लक वुल्फ comment करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो देखते हैं अभी स्पाइडरमैन क्या करने वाला है।
अले अले मैं तो इस रेस को जीतूंगा, देख लेना।
हाँ हाँ वो तो अभी पता चले जाएगा। तो काइजर ये रेस जीतना हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि काइजर जो भी ये रेस जीतेगा वो दुनिया का सबसे लंबा और खतरनाक पावरफुल इंसान बनने वाला है। और आपको तो याद ही होगा हमें अपनी फैमिली का बदला लेना है तो उसके लिए सबसे पावरफुल और सबसे लंबा बनना पड़ेगा। हमें इस पूरी दुनिया का सबसे TALLEST WOLF बनना है और उसके लिए इस चैलेंज को जीतना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और काइजर जहां पर हल्क गिरा था उससे स्पाइडरमैन तो ऑलरेडी आगे निकल चुका है।
अले अले मैं तो ये पूरा का पूरा चैलेंज जीतने वाला हूँ, देख लेना।
और गाइस यार यहाँ पर तो बाइक चेंज करने का भी है, गाड़ी चेंज करने का तो मुझे पता नहीं था, पर स्पाइडरमैन ने यहाँ पर गाड़ी चेंज कर दी है। आपको क्या लगता है क्या इस बाइक की मदद से स्पाइडरमैन जीत सकता है ये चैलेंज? फटाफट से comment करके बता दो, मुझे तो नहीं लगता।
अरे तुम देख लेना, ये चैलेंज तो मैं ही जीत के रहूँगा।
और गाइस अभी स्पाइडरमैन फुल स्पीड में जाता जा रहा है, ये तो गिर नहीं रहा। अगर ऐसा चलता रहा तो ये चैलेंज जीत जाएगा। जल्दी जल्दी बैड लक स्पाइडरमैन comment कर दो ताकि ये जल्दी से गिर जाए, वरना तो ये चैलेंज जीत जाएगा और ये दुनिया का सबसे बड़ा और पावरफुल स्पाइडरमैन बन जाएगा।
अरे अरे सबके सब मेरी बात सुनो, जल्दी से comment कर दो गुड लक स्पाइडरमैन, ताकि मैं ये चैलेंज जल्दी से जीत जाऊं। मैं तो ये चैलेंज जीत के रहूँगा। ये ये अरे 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 मुझे बताओ, अरे मुझे बताओ। और इसी के साथ स्पाइडरमैन भी डिस्क्वालीफाई हो चुका है।
और गाइस आप देख सकते हो स्पाइडरमैन भी नीचे गिर के डिस्क्वालीफाई हो चुका है। इसका मतलब सिर्फ मैं बचाऊं इस चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए, तो उसके लिए हमें इस चैलेंज को कैसे भी करके अब तो कंप्लीट करना ही पड़ेगा। मैं अकेला बचाऊं और मुझे दुनिया का सबसे TALLEST WEREWOLF बनना है तो हमें ये चैलेंज कंप्लीट करना ही पड़ेगा। चलो फटाफट से चलते हैं, इस रेस को कंप्लीट करते हैं। तो चलो फटाफट से अपनी कार को भगाते हैं। और मेरी ड्राइविंग स्किल्स का तो आपको पता ही है कितनी ज्यादा बढ़िया गाड़ियां मैं चलाता हूं। तो फटाफट से यहां से निकलेंगे और लेट्स गो, फटाफट से चलते हैं, इस पूरे चैलेंज को कंप्लीट करते हैं। एक सेकंड, क्या मैं यहां से शॉर्टकट ले सकता हूं? अगर मैंने यहां से शॉर्टकट ले लिया और अगर वो सक्सेसफुल हो गया तो मजा आ जाएगा। और ये क्या हो गया, शॉर्टकट के चक्कर में इस फैन ने तो हमें ही उड़ा डाला। मेरी गाड़ी की ढचिया उड़ चुकी है, हमें ढंग से लैंडिंग करनी पड़ेगी। मुझे लगता है शॉर्टकट नहीं लेना चाहिए। जैसे मैंने शॉर्टकट का नाम लिया उस फैन ने हमें सीधा हवा में उड़ा दिया। पर गाइजर जल्दी जल्दी चलते हैं और इस चैलेंज को फिनिश करते हैं। और ये क्या, एक और फैन ने मार दिया। हमारी गाड़ी तो बिल्कुल टूट चुकी है, पर गाइजर फिर भी हम इस चैलेंज को फिनिश करके रहेंगे। और वैसे यहाँ पे गाड़ी चेंज करने का भी टाइम आ चुका है। हमारी गाड़ी देखो, कौन सी गाड़ी हम लाए थे, अभी हमारी गाड़ी की हालत क्या हो चुकी है। और फिर से हमें फैन ने मार दिया। इतना तो किसी को नहीं मारा था जितना मुझे मारा। पर गाइजर कोई बात नहीं, फटाफट से अपनी बाइक यहाँ पर चेंज कर लेते हैं। वैसे मैं इतना ज्यादा लंबा और मोटा वुल्फ हूं ना कि ये बाइक चलाना मुश्किल हो रहा है, पर हमें इस चैलेंज को जीतना है तो बाइक तो चलानी पड़ेगी। तो चलो फटाफट से चलते हैं, इस चैलेंज को कंप्लीट करके दुनिया का सबसे टॉलेस्ट और खतरनाक वुल्फ बन जाते हैं। स्पाइडरमैन ने ये कंप्लीट कर लिया था, वो आगे जाकर गिरा था, तो हमें याद रखना है, हमें गिरना नहीं है, हमें इस चैलेंज को फिनिश करना है। तो चलो फटाफट से यहां से निकलेंगे, यहां से अपनी गाड़ी स्लो करेंगे और यहां से खतरनाक सा हम जंप करने वाले हैं। और आराम से आराम से बढ़िया सी लैंडिंग हमने यहां पर कर ली है। स्पाइडरमैन यहां पर गिर गया था पर हम नहीं गिरे, क्योंकि हम इस चैलेंज को फिनिश करने आए, कंप्लीट करने आए हैं। आराम से आराम से यहां से निकलेंगे और काइजर आ चुका है वो स्पाइडरमैन वाला जंप, और आराम से जंप करके हमने ये कंप्लीट कर लिया है।
और यहाँ पर वापस से गाड़ी चेंज करने का ऑप्शन भी आ चुका है। फटाफट से गाड़ी करते हैं चेंज, ऑरेंज कलर की गाड़ी लेंगे। आप सबका फेवरेट कलर कौन सा है फटाफट से comment करके बता दो। मेरा तो है फेवरेट कलर ब्लू, आपका कौन सा है जरूर comment करके बता देना। जल्दी जल्दी यहाँ से चलते, यहाँ से निकलेंगे, यहाँ से निकलेंगे। और गाइस आप देख सकते हो यहाँ तक तो कोई भी नहीं पहुंचा था, स्पाइडरमैन भी गिर गया था और वो हल्क तो बहुत ही ज्यादा पहले गिर चुका था। यहाँ पर पहुंच चुके हैं, इसका मतलब हम क्या फिनिशिंग लाइन तक पहुंच सकते हैं? जी हाँ, हम पहुंच के रहेंगे। और सामने मुझे कुछ खतरनाक सा कोर्स दिखाई दे रहा है, हमें उसको भी कंप्लीट करना पड़ेगा। और हमारी गाड़ी यहाँ पर आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है। चलो फटाफट से खतरनाक सा जंप मारेंगे। इस टनल के अंदर बहुत सारे फैन हैं जिनसे बचते बचाते हमें जाना पड़ेगा। फटाफट से पहले फैन से बच गए, दूसरे फैन से भी यहाँ पर बच चुका है और लगता है यहाँ पर गाड़ी चेंज करने का ऑप्शन भी आ चुका है। तो फटाफट से यहाँ पर अपनी गाड़ी चेंज कर रहे थे, तीसरी बार हम गाड़ी चेंज कर रहे हैं। ये तो हम धीरे धीरे फिनिशिंग लाइन के बहुत ही ज्यादा क्लोज जाते जा रहे हैं। और ये गाड़ी में तो खतरनाक बूस्टर भी है, ये गाड़ी तो बहुत ही खतरनाक है, इसमें बूस्टर भी है और ये बढ़िया बढ़िया जंप भी करती है। पर मुझे जंप नहीं करना, मुझे इस चैलेंज को खत्म करना। तो बूस्टर लगाते हैं, बचा मुझे, बचा मुझे, कुछ ढंग से दिखाई भी नहीं दे रहा। फुल स्पीड में हम चलते जा रहे हैं और ये फैन ने हमारी ठोकर, वापस से बूस्टर लगाते हुए निकल जाएंगे इधर से बाहर। और काइजर मुझे लगता है हम इस टनल से बाहर निकलने वाले हैं। लेट्स गो। बूस्टर लगाते लगाते हम लोग इस टनल से बाहर आ चुके हैं। सामने मुझे फिनिशिंग लाइन दिखने लग चुकी है, अभी आपको भी दिखा देता हूँ। अरे ये क्या हो गया? अरे मैं कुछ भी करने जाता हूँ, ये फैन मुझे मारने को लग जाते हैं। इस पूरे रेसिंग कोर्स में कम से कम 500 फैन थे और 500 में से 200 फैन ने मुझे मारा, पर फिर भी हम कैसे भी करके बचते बचाते यहाँ पर आ चुके हैं। और आखिरी हमारा चैलेंज बाकी, आखिरी ऑब्स्टेकल को कंप्लीट करने के बाद हम जाने वाले हैं सीधा फिनिशिंग लाइन पर। सामने फिनिशिंग लाइन मुझे दिखने लग चुकी है जहां से हमने ये रेस शुरू करी थी। और ये 3 2 1 फिनिशिंग लाइन कंप्लीट। और गाइस इसी के साथ हमने ये खतरनाक सा चैलेंज कंप्लीट कर दिया।
हुई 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 हुई, तुमने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया, बहुत बढ़िया।
अरे तो जल्दी से मुझे अपग्रेड कर दो एक खतरनाक से वुल्फ में।
अभी लो बच्चे।
और गाइस आप देख सकते हो फाइनली मैं अपग्रेड हो चुका हूं एक खतरनाक से लंबे और पावरफुल वुल्फ में। हमारा टॉल मीटर तो एकदम से बहुत ही ज्यादा बढ़ चुका है और हम बहुत ही ज्यादा लंबे भी हो चुके हैं। आप देख सकते हो इन बिल्डिंग से मैं कितना ज्यादा लंबा हो चुका हूं। जब मैंने शुरुआत की थी तो मैं था एक डेढ़ फुट का वुल्फ, अब मैं बन चुका हूं पूरे 500 फीट का वुल्फ। तो चलो यार फटाफट से उस मॉन्स्टर से बदला लेते हैं जिसने हमारी पूरी वुल्फ फैमिली को खत्म किया था लॉस सैंटोस से। अब हम उसे नहीं छोड़ने वाले। आ रहा हूं मैं मॉन्स्टर। और गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग उस मॉन्स्टर से लड़ने आए, तो मारने लग गया।
हो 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 वुल्फ, मैंने बोला था जैसे ही तू बड़ा हो जाएगा मैं तब तुझे मारूंगा, पर मुझे नहीं पता था तू इतना बड़ा हो जाएगा। पर कोई बात नहीं, मैं तुझे अभी भी मार दूंगा।
ऐसे कैसे मार देगा? मैं क्या यहाँ पर घूमने आया हूँ, मैं इसे नहीं छोड़ने वाला। ये गाड़ी फेंक के मारूंगा, ये ले।
हा हा हा, आज मैं तुझे खत्म कर दूंगा, ये ले।
अरे गाइस यार ये सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और मुझे लगा था मैं इससे लंबा हो चुका हूँ, पर मैं इससे थोड़ा सा लंबा हुआ हूँ। पर कोई बात नहीं, हम इसको मार के रहेंगे कैसे भी करके। पर ये मिलिट्री वाले बीच में परेशान क्यों कर रहे हैं? तेरी तो ऐसी की तैसी, ये ले। इसको हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले, इसको हम यहाँ पे उठाएंगे।
हा हा हा, तू मुझे उठाएगा, मैं तुझे खत्म कर दूंगा वुल्फ के बच्चे। जैसे मैंने तेरे पूरे वुल्फ फैमिली को मारा था, वैसे तुझे भी मारने वाला हूँ।
क्या बोला? तेरी ऐसी की तैसी, ये निकल यहाँ से। तो गाइस यार अब तो मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ चुका है, इसके ऊपर गाड़ी फेंक फेंक के का, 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 चला गया।
हा हा हा, तूने तुझे लगा तू मुझे मार सकता है, ये ले।
तो गाइस यार बोलना तो पड़ेगा, ये मॉन्स्टर सही में खतरनाक है, पर इतना, पर मुझसे ज्यादा खतरनाक नहीं, क्योंकि मैं इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। ये ले, चलो फटाफट से इस मॉन्स्टर को अब खत्म करते हैं, बहुत हो गया। ये ले, आज तो मैं इसको नहीं छोड़ने वाला, इस मॉन्स्टर को पूरा का पूरा खत्म कर दूंगा। आ, ये ले, इसके ऊपर कूद कूद के इसको मारूंगा। निकल यहाँ से, ऐसी की तैसी तेरी। ये ले, आज तो इसकी हालत हम पूरी की पूरी खराब करने वाले हैं। इसको यहाँ पर फेंक देते हैं।
और मुझे छोड़ दे, मुझे छोड़ दे।
ऐसे कैसे छोड़ दे? तो गाइस फाइनली हमने इस मॉन्स्टर की हालत खराब कर दी है और इसको बाय बाय बोलने का टाइम भी आ चुका है। आ, निकल यहाँ से, आ, निकल यहाँ से। तो गाइस इसी के साथ हमने उस मॉन्स्टर को फेंक दिया है लॉस सैंटोस से बाहर और उसको हरा दिया है और मैं बन चुका हूं दुनिया का सबसे खतरनाक टॉलेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट वुल्फ। तो फटाफट से comment करके बताना आज सब में से आपको सबसे खतरनाक वुल्फ कौन सा लगा। वैसे तो सबको टॉलेस्ट ही अच्छा लगेगा, पर और कोई सा लगा हो तो फटाफट से comment करके बता देना। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं की वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन पे वहां पे जाके ज्वाइन फॉलो करना और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।